हो गया उसे सोचा नहीं करते, जो मिल गया उसे खोया नहीं करते। हासिल उन्हें ही होती है सफलता जो वक्त और हालात पर रोया नहीं करते। तो मैं खुशबू और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel education tech flow. तो आज की वीडियो में हम भारत के इतिहास के बारे में हम पढ़ेंगे मध्यकालीन इतिहास। इससे प्रीवियस, इससे पहले की यानी कि प्रीवियस वीडियो में हम प्राचीन भारत के इतिहास का डिस्कस कर चुके हैं कि प्राचीन भारत का जो इतिहास था उसमें क्या हुआ था, कौन-कौन से ऐसे टॉपिक थे जो प्राचीन भारतीय इतिहास में अक्सर पूछे जाते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम मध्यकालीन इतिहास के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए जानते हैं कि मध्यकालीन इतिहास में क्या-क्या हुआ था, भारत में किन-किन लोगों का साम्राज्य हुआ था, किन-किन लोगों ने भारत पर शासन किया था। तो सबसे पहले आता है भारत पर अरबों का आक्रमण। जब मध्यकालीन भारत का इतिहास का प्रारंभ हुआ था तब सबसे पहले भारत पर अरबों ने आक्रमण किया था। अरबों में अरब जो हमारा एक देश है वहाँ के जो लोग थे उन्होंने भारत पर आक्रमण किया था और जब उन्होंने आक्रमण किया था तब से ही मध्यकालीन इतिहास की शुरुआत होती है। और हमारा जो प्राचीन भारत का इतिहास है वो कब खत्म हुआ था? गुप्त काल के टाइम पे हमारा प्राचीन भारत का इतिहास खत्म हुआ था। देन उसके बाद हमारा मध्यकालीन इतिहास शुरू हुआ कब? जब भारत पर अरबों ने आक्रमण किया। अब कौन-कौन लोग उसमें शामिल थे? महमूद गजनवी और मोहम्मद गोरी, जिनके बारे में हम आगे की वीडियो में बहुत ज़्यादा डिटेल से पढ़ेंगे। ये सिर्फ आपके इंट्रोडक्शन वीडियो है कि मध्यकालीन इतिहास में कौन-कौन से टॉपिक पढ़े जाते हैं, कौन-कौन से टॉपिकों की आपका Competitive Exam में या एंट्रेंस एग्जाम में आने की संभावना होती है। तो अब जब हमारा नेक्स्ट है वो है राजवंश, कि मध्यकालीन भारत में कौन-कौन से राजवंशों का शासन रहा था, कौन-कौन से ऐसे राजा थे, वो कौन से वंश के थे जिनका शासन भारत पर रहा। जैसे कि परमार वंश में जानती हूँ ऐसे बहुत सारे यहाँ पे नाम आएंगे जो आपने कभी सुने भी नहीं होंगे, तो क्या होगा अगर वही आपके एग्जाम में पूछ लिए जाएं। तो इसीलिए आपको ये सब जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि आप अपने Competitive Exam में या फिर कोई भी एंट्रेंस एग्जाम में एक अच्छी रैंक ला पाएँ, आप एक अच्छी जॉब पा, पा सकें और एक अच्छी जगह एडमिशन ले ले सकें। अब देख लेते हैं कि परमार वंश, चौहान वंश, प्रतिहार वंश, चंदेल वंश और सोलंकी वंश, इन सब राजवंशों ने हमारे मध्यकालीन भारत पर शासन किया है। अब जो इसके बाद है वो है सल्तनत वंश। जैसे ही राजवंश खत्म होता है देन उसके बाद सल्तनत वंश की स्थापना हो जाती है। सल्तनत वंश का राज हमारे भारत पर हो जाता है। अब सल्तनत वंश में कौन-कौन से लोग थे? वो थे गुलाम। कौन-कौन से वंश थे? सबसे पहले गुलाम वंश, देन खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश और लोधी वंश। तो इन सब वंशों के बारे में भी मैं आपके लिए एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगी जिसमें आप इन सब वंशों के बारे में बहुत अच्छे से जान सकते हैं। और उसके बाद आता है भक्ति सूफी आंदोलन। भक्ति सूफी आंदोलन चले थे हमारे भारत में कब? मध्यकालीन समय में। जब मध्यकालीन इतिहास था उस वक्त हमारे भारत में भक्ति सूफी आंदोलन चले थे, जिसमें किस किस का महत्वपूर्ण योगदान था, होते कबीर दास। कबीर दास के बारे में आप बहुत अच्छे से जानते होंगे। देन उनके बाद नानक देव, जिन्हें गुरु नानक भी कहा जाता है। उसके बाद चैतन्य और महाप्रभु और इन्हीं जैसे बहुत सारे लोग आए हैं जिन्होंने भक्ति सूफी आंदोलन चलाए हैं। और उसके बाद आता है मुगल वंश। जी हाँ, मुगल वंश बहुत ज़्यादा डिटेल में हम पढ़ेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये हमारा टॉपिक होता है मुगल वंश। अब मुगल वंश के कौन-कौन से राजा थे, कौन-कौन से राजा हुए जिन्होंने मुगल वंश में अपने अच्छे अपना प्रदर्शन किया, बहुत अच्छा प्रदर्शन किया, बहुत ज़्यादा योग्यता हासिल की। अब वो कौन-कौन थे जो मुगल वंश के सबसे पहले संस्थापक थे, वो थे बाबर। तो बाबर के बारे में हम बहुत ज़्यादा डिटेल से एक सेपरेट वीडियो में पढ़ने वाले हैं। देन उसके बाद हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां और जो हमारे लास्ट मुगल वंश के शासक कौन थे, औरंगजेब। तो औरंगजेब के बारे में हम पढ़ेंगे। उसके बाद भी कई शासक हुए हैं मुगल वंश के, बट जो सबसे शक्तिशाली राजाओं में जाने जाते हैं मुगल वंश के, वो औरंगजेब तक ही थे। उनके बाद जो मुगल मुगल वंश था उनकी शक्तियां घटती चली गई थी और एक दिन ऐसा आया कि मुगल वंश का अंत हो गया। मुगल वंश का अंत कैसे हुआ था यह भी हम बाद में पढ़ने वाले हैं कि उत्तर मुगल काल एवं उसका पतन, कि किस तरह से मुगल काल, उत्तर मुगल काल आया, उसका पतन किस तरह से हुआ। तो यह सब हम मध्यकालीन इतिहास में बहुत ज़्यादा डिटेल से पढ़ेंगे। सो आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ आया होगा कि जो मध्यकालीन भारत का इतिहास है उसमें कौन-कौन से टॉपिक होते हैं। अब इन टॉपिक को हम बहुत ज़्यादा डिटेल में आगे पढ़ेंगे, जो आप ज़रूर देखें उनकी वीडियो, जिससे आपको सारे टॉपिक बहुत अच्छे से कवर हो पाएँ और आप अपने Competitive Exam को बहुत अच्छे से तैयारी कर पाएँ। आई होप कि आपको हमारी वीडियो बहुत ज़्यादा यूज़फुल लगी हो। तो अगर हमारी वीडियो थोड़ी सी भी यूज़फुल लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और इसी तरह से लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। So thank you for watching Education Tech Flow.